अरे काजल बेटी, जरा अपने पापा को फोन लगाओ और मेरे बारे में बताओ। हेलो पापा, मेरे पापा, जरा मम्मी से बात कर लो।
हाँ बोलो, क्या हो गया तुम्हें? बहुत परेशान नजर आ रही हो।
अरे क्या बताऊं, कल रात में गोलगप्पा खा लिया और आज घर से धुआं निकल रहा है। क्या करूं, जल्दी से आओ घर।
अरे काजल की मम्मी, तुम टेंशन बिल्कुल मत लो, मैं अभी दिल्ली से गाड़ी पकड़ के आ रहा हूँ बिहार, तुम टेंशन मत लेना।
हेलो पापा, मेरे लिए साड़ी ले आना, पहनने का मन कर रहा है बहुत दिन से मेरे पापा।
ठीक है मेरी बिटिया, मैं जरूर लेके आऊंगा।
अरे modiji अब स्कूल चलते हैं, बहुत देर हो गया, सर जी को मालूम चलेगा ना, मार मार के हड्डी पसली तोड़ देगा।
अरे yogi बाबा, तुम इतना डरपोक कब से हो गए हो भाई? तुमको दिखता नहीं है कितना ठंडी लग रहा है? पहले आग सेकने दो, उसके बाद स्कूल चलेंगे, ठीक है?
अरे yogi बाबा, ये modiji ठीक कह रहा है भाई, इतना ठंडी में स्कूल कैसे जाएंगे, देह हाथ कांपने लगता है, थोड़ा सा आग सेक लेते हैं उसके बाद चलेंगे। नहीं भाई, हम अकेले स्कूल जाएंगे, आप दोनों जाओ चाहे ना जाओ, हम जा रहे हैं भाई, हमको बहुत डर लगता है।
ठीक है yogi बाबा, अरे तुम जा रहे हैं तो हम भी जा रहे हैं, अखिलेश भाई आग सेकता रहेगा।
तब तक तुम दोनों चलो, मैं सिगरेट पी के आऊंगा, ठीक है? अरे modi चाचा, ये क्या हो गया आपको, क्या हो गया बताइए modi चाचा।
अरे बेटा क्या बताऊं, अभी अभी सांड ने उठा के पटक दिया है, मेरा कमर टूट गया है।
अरे yogi बाबा, ऐसे ठीक नहीं होगा, चलो हॉस्पिटल लेके चलते हैं अपने modiji को।
अरे नहीं अखिलेश बेटा, हमको इंजेक्शन से डर लगता है, मोटा वाला भोग देता है, क्या करूं?
अरे अखिलेश भाई, ऐसा करते हैं कि modiji को इस सांड पे बैठा के ले जाते हैं, नहीं तो इतना वजन है कि कंधे पर भी नहीं आएगा। अरे yogi बाबा, ये पॉसिबल नहीं है, पैदल उठा के ले चलते हैं तब ठीक रहेगा।
तो दोस्तों, ऐसे funnyvideo देखने के लिए इस चैनल को सब्सक्राइब करें। धन्यवाद।